अब आपको लोग फुरकान यादव भी बोलने लगा है।
हम लोग यादव थे पहले। घर वापसी का कहाँ सवाल उठता है हम लोग का?
तो
बीजेपी बोल रहे हैं कि औरंगज़ेब के औलाद है हम लोग, औरंगज़ेब के औलाद नहीं है। हम लोग इसी मिट्टी का औलाद हैं।
नहीं लोग कह रहे हैं कि यादव कन्वर्ट भी होगा तो अंसारी नहीं होगा।
अभी जो आदिवासी है, सब क्रिश्चियन बन रहे हैं। यहाँ के जो मुस्लिम है, वो सभी कन्वर्टेड मुस्लिम है। हमारे रिश्तेदार अपने खास नजदीकी रिश्तेदार, उनका नाम है आबिद मंडल। अब सबसे ज़्यादा कन्वर्ट हुए हैं बंगाल में। राम लखन सिंह यादव और लालू जी पैदा हुए, जिन्होंने गौरवा से लोगों को यादव बना दिया।
कहीं आप लोकसभा का चुनाव को देखते हुए इस तरीके का बयान तो नहीं दे रहे।
लालू जी बोलते हैं कि यादव और मुस्लिम का दोनों का डीएनए टेस्ट कराओगे, दोनों का एक ही मिलेगा। बाबूलाल मंडी मेरा हेडक्वार्टर है क्या? मुस्लिम में जगह सबको मिला है, वहाँ इंसानियत है, वहाँ भाईचारगी है। लव जिहाद नहीं चलने वाला जो चला रहे हैं ये।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और कई बार विधायक सांसद रहे फुरकान साहेब के एक बयान से राज्य में तरह तरह की बयानबाजी शुरू हो गई है। कोई समर्थन में है, कोई विरोध में है। हमारे साथ खुद फुरकान अंसारी जी हैं। अब आपको लोग फुरकान यादव भी बोलने लगा है, चुटकी ले रहा है। आपने ऐसा क्या बोल दिया जो पूरा राज्य में चर्चा का विषय है?
ये मामला इंडिविजुअल नहीं है।
हाँ।
हमने कहा है कि इस देश में जो मुस्लिम समाज है या दलित समाज है, जो पिछड़ा समाज है, वो सामंतियों के अत्याचार से, सामंतियों मतलब सामंती विचारधारा के लोगों के अत्याचार से और उनके द्वारा किए गए शोषण से परेशान होकर के सबों ने यहाँ पे मुस्लिम जो हमारे सूफी थे उन लोगों के संपर्क करके उन लोगों से और वो कन्वर्ट हुए हैं मुस्लिम में। इसलिए यहाँ के जो मुस्लिम हैं वो सभी कन्वर्टेड मुस्लिम हैं। कोई वो अफ़गानिस्तान से नहीं आया और नहीं कहीं बाहर से आया, नहीं कोई औरंगज़ेब का औलाद है, सब यहीं के औलाद है, सब यहीं के लोग हैं।
तो आप तो भाजपा का बोली बोल रहे हैं, भाजपा में जा रहे हैं क्या?
ये भाजपा की बोली कैसे हो गई भाई?
क्यों, भाजपा के अधिकतर नेता यही बात कहते हैं कि भारत के जितने भी मुसलमान हैं वो कभी ना कभी हिंदू थे, इस बात को मानिए।
हाँ तो ये बात सही बात है, बात सही। भाजपा क्यों बोलेगा, हम लोग भी बोले हैं। मैं तो कह रहा हूँ कि यहाँ के जो मुस्लिम हैं, पहले कन्वर्टेड मुस्लिम हैं ये लोग, ये लोग ओरिजिनल मुस्लिम यहाँ के, जो आप कहिए कि जो बाहर से आया, बाहर ही नहीं है कोई, सब कन्वर्टेड मुस्लिम है, करीब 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 करीब। मुस्लिम में क्यों गए लोग?
हम्म।
इस्लाम एक ऐसा मजहब है जहाँ इंसानियत है, प्यार है, मोहब्बत है, अखलाक है। वहाँ पर ना कोई भेदभाव है, न वहाँ कोई तफरका आपस में है। एक साथ खाइए, एक साथ नमाज़ पढ़िए। मस्जिद में जाने में कोई किसी को एतराज़ नहीं है। जो आगे आएगा आगे बैठेगा, जो पीछे आएगा पीछे बैठेगा। लेकिन उस जमाने को आप याद करिए, जब कोई सामंती के विचारधारा के लोगों ने कभी भी दलित को अपने कुआँ का पानी पीने नहीं दिया, उसके उसके मंदिरों में पूजा नहीं करने दिया, उनको उनके गली में पार होने के लिए जूता पहन के पार नहीं हो सकते हैं, उनके खटिया पर नहीं बैठ सकते हैं, उनके चौकी पर नहीं बैठ सकते हैं, उनके कुर्सी पर नहीं बैठ सकते हैं, और अगर गलती से बैठ गए तो पहले पानी ला के धोइए पहले बढ़िया से। ये सिस्टम था, ये अत्याचार था, ये शोषण था। ये सब ये सब चलते, ये सब क्या, ये सब ये सब घटनाओं से परेशान होकर के कि देखा कि यहाँ हमारे कोई गुंजाइश नहीं है, ये सिर्फ हिंदू हिंदू कहते हैं लेकिन गुंजाइश यहाँ पर नहीं है, तो सारे लोग करीब करीब कन्वर्ट होते चले गए।
बाबूलाल जी,
और सबसे ज़्यादा कन्वर्ट हुए हैं बंगाल में, ढाका, जहाँ दलितों की बड़ी बहुत बड़ी संख्या में।
लेकिन आप जो दावा किए कि हम यादव हैं, यादव थे, तो कैसे थे?
नहीं हमने नहीं हम लोग मैंने ये नहीं मैं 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 यादव नहीं था, मैंने ये नहीं कहा, हम लोग यादव थे पहले।
मतलब कहाँ से, मतलब दादा परदादा कौन? अच्छा। अच्छा,
हम लोग में मतलब बहुत सारे समाज, हमारे समाज लोग थे।
तो कौन सी पीढ़ी?
ये दादा परदादा लकड़ दादा, उसके बाद दादा,
दादा परदादा? अच्छा,
उन्हें अठारह सौ बिरासी वाला बात बोलिए ना, अठारह सौ बिरासी, दो अढ़ाई साल पहले, दो सौ अढ़ाई साल पहले की बात कर मैं कह रहा हूँ। उस वक्त जो गंजर साहब थे, गेंजर सेटलमेंट हुआ था, अंग्रेज के एक थे गेंजर साहब, वो सेटलमेंट किए थे
हाँ, जो जमीन का कागज वगैरह भी बना।
जी। सेटलमेंट उस पर्चा में अगर नाम निकालिएगा तो खोजिएगा कि कौन गांव का कौन मियाँ जो है सो पहले क्या था, सो बहुत सारा आपको सबूत सबूत मिलेगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
हम अभी एक उदाहरण आपको देना चाहते हैं कि हमारे एक रिश्तेदार है अभी
हम्म।
बांका जिला के चुआ चुआ पानी गांव है, गांव नोट कर लीजिए, चुआ पानी।
हम्म।
हमारे रिश्तेदार अपने खास नजदीकी रिश्तेदार, उनका नाम है आबिद मंडल,
हम्म।
नाम है आबिद, टाइटल है मंडल।
हम्म।
हम लोगों ने जब पता लगाया कि साहब इसको मंडल टाइटल क्यों मिला, तो वहाँ जो दूसरे गांव के जो बड़े बड़े मंडल समाज के जो बड़े बड़े लोग थे, उन्होंने कहा कि ये लोग हमारा गोतिया है।
अच्छा।
तो वो लोग वो प्रूफ देता है कि हमारा गोतिया है। तो कहा हम कैसे, तो जमीन का पर्चा है, तो इस इसी पर्चा में आधा यहाँ उसका है, आधा मेरा है,
हम्म।
साफ जाहिर होता है, साफ प्रूफ मिलता है। उसके बाद बहुत ऐसा प्रूफ मिलेगा आपको। तो अत्याचार से, जुल्म से लोग मुस्लिम भी हुए हैं, क्रिश्चियन भी बने हैं, क्रिश्चियन भी बने हैं, क्रिश्चियन भी बने हैं लोग।
लेकिन आपके इसी क्रिश्चियन भी,
अभी जो आदिवासी है सब क्रिश्चियन बन रहे हैं।
अच्छा, लेकिन हम्म।
क्रिश्चियन क्यों बन रहे हैं?
जो भगवा पहन करके कोई सुअर चला रहा है, कोई बकरी चला रहा है, कोई भेड़ चला रहा है, कोई गाय चला रहा है, उसको तालीम देने की कोई व्यवस्था नहीं है। सरकारी सरकारी ऐसी सरकारी उतनी अच्छी व्यवस्था नहीं है। उन बच्चों को उठा करके मिशन वाले ले जाते हैं अपने कैंपस में, उनको बढ़िया जूता, बढ़िया मोजा, बढ़िया शर्ट, बढ़िया पैंट, बढ़िया खाना, बढ़िया दूध और पढ़ने टाई और पढ़ने की पूरी अच्छी व्यवस्था। आज उस मिशनों से, आज ये मिशन जो इलाका है और जितना डॉक्टर, बड़े बड़े इंजीनियर्स पैदा हुए हैं, उन्हीं मिशन के मिशन के कॉलेज में, स्कूलों में पढ़ कर निकले हैं लोग। और और उसके बाद वो लोग कहते हैं क्या, ईसा मसीह द गॉड. वो लोग कहते हैं yes father, you are right.
हमको लग रहा है कि आप बीजेपी के नेता से संपर्क में हैं, क्योंकि आप बीजेपी की बोली बोल रहे हैं।
जी नहीं, नहीं मैं बीजेपी बोले बोल नहीं रहा।
बीजेपी भी यही कह रही है कि राज्य में धड़ल्ले से धर्मांतरण चल रहा है।
ये बीजेपी जो बीजेपी बोल रहे हैं कि औरंगजेब के औलाद है, हम लोग औरंगजेब की औलाद नहीं है, हम लोग इसी मिट्टी का औलाद हैं।
नहीं, क्रिश्चियनिटी पे भी वही बोल रहे हैं कि यहाँ के लोगों, आदिवासी लोगों का धर्मांतरण हो रहा है।
धर्मांतर नहीं हो रहे हैं, अपने आप हो रहे हैं लोग। आप त्रिशूल लेकर घूमिएगा और जय श्री राम खाली करिएगा और माथे में टीका लगा दीजिएगा, उससे आप किसी का दिल नहीं जीत सकते हैं। उनकी गरीबी को कैसे आप दूर करिएगा, उनको कैसे एजुकेट करिएगा, इस पर तो विश्व हिंदू परिषद और बीजेपी के लोग नहीं काम करते हैं। वो तो कुत्ता का बच्चा समझता है अभी भी दलित को।
तो बाबूलाल मरांडी तो आपको याद होगा, भाजपा में तो अभी अभी आए हैं ना, पहले तो विश्व हिंदू परिषद में ही थे, पूरा जवानी और बचपन उसी में भी था।
जी हाँ थे होंगे। हम्म
उन्होंने कहा कि फुरकान साहब अगर सच बात कह रहे हैं, दिल से कह रहे हैं, हम लोग का बात कर रहे हैं, तो एक तो स्वागत है हिंदू धर्म में घर वापसी कर लें, और दूसरी बात कह रहे हैं कि आज भी तो अंसारी के सामने सैयद और शेख नहीं बैठ के खाना खाना चाहते हैं।
नहीं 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 नहीं, फिर मैं कह देना चाहता हूँ कि मुसलमानों में, अकलियतों में अंसारी हो, शेख हो, सैयद हो, पठान हो, इसमें कोई फर्क नहीं है।
तो बाबूलाल जी का ट्वीट तो पढ़े ना,
बिरादरी सुनिए, पहले मेरे पढ़ने से क्या होगा, वो उनको आइडिया नहीं है ना। हम लोग बिरादरी का कोई फीलिंग नहीं है। हमारे घर में जो है सैयद की बेटी भी शादी हम कर सकते हैं अगर मेरा बेटा योग्य लगे, वो हम भी दे सकते हैं, वो सब कोई फर्क नहीं है। इस्लाम में ऐसा कुछ नहीं है। इस्लाम में यह है कि अखलाक, मोहब्बत, प्यार जो सिखलाता इस्लाम। घर वापसी का कहाँ सवाल उठता है हम लोग का?
तो हिंदू धर्म में भी तो आ, कहता है सभी एक हैं, सभी में प्रेम रखिए।
आप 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 कहते हैं, आप करते नहीं हैं। आप और सामंती विचारधारा के लोग सब लोग अभी जमघट हो गए उसके बीजेपी में, सभी लोग करीब करीब चले गए हैं बीजेपी में। और वो आज कह रहा है झूठ मूठ में अभी इलेक्शन आ रहा है तो अभी कहता है कि औरंगजेब की औलाद है। आज जो है सो इतने मुस्लिम, इतना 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 हिंदू मुस्लिम लड़कियां जो है शादी करके ले गए, लव जिहाद। आज उठा रहा है इस मामला को बहुत जोर शोर से, इसलिए कि अभी इलेक्शन है। लेकिन सच्चाई ये नहीं है, सच्चाई से बहुत सच्चाई से सच्चाई है ही नहीं इसमें।
भानु जी को तो आप जान रहे हैं।
भानु तानु सब छोड़ो, ये सब यार कहाँ फालना।
भानु जी कह रहे हैं कि सामंतवाद खत्म हो गया है, अब आए चचा।
उनको नहीं मालूम था, उनको मालूम नहीं है। देखिए सब बच्चे लोग हैं। यादव, आज हम लोग यादव बोलते हैं ना, पहले उसको बोलता था गोवरवा, गोवरवा। हम लोग अपने इलाके में जब घूमते थे तो बड़े बड़े जमींदार जमींदार लोग कहते थे, अरे रे गौरवा रे, भैंसिया दूर रे। उसकी बहू बेटी उसी घर में काम करना, गाय भैंस धोना, गाय धोना, भैंस धोना, यही काम उन लोगों का था। ये तो राम लखन, बिहार में, हम बिहार की बात कर रहा हूं, राम लखन सिंह यादव और लालू जी पैदा हुए, जिन्होंने गौरवा से लोगों को यादव बना दिया।
अच्छा।
आज छत्तीस छत्तीस कॉलेज ऐसा है राम लखन सिंह यादव के नाम से, और जहां ग्यारह हजार खाली यादव प्रोफेसर है, सब जगह बच यादवों की तालीम दे रहे हैं, लड़के निकल रहे हैं पढ़ पढ़ करके, अच्छे अच्छे लड़के निकल रहे हैं। ये राम लखन सिंह यादव की देन है।
पर कुछ यादव तो आपका विरोध कर रहे हैं कि बोल रहे हैं कि अपने मन से फुरकान साहब कुछ भी नया कहानी है।
तो भाई हम अपनी,
बोले यादव लड़ाकू जात होता है, वो कभी भी इस्लाम धर्म नहीं अपनाए, उस पर कोई अत्याचार नहीं कर सकता है।
कौन कहता है यादव? यादव पहले क्या था? यादव पहले यादव नहीं था, पहले गो, ग्वाला था वो,
अच्छा।
ग्वाला से यादव हुए हैं ये, कन्वर्ट कन्वर्ट नहीं हुए। मैंने जब उनका स्तर जब ऊंचा हुआ, जब पढ़ना लिखना शुरू कर दिया, जब उनकी माली हालत ठीक होने लगी, पढ़ाई लिखाई में तो आगे थोड़ा बढ़ा, तब ये लोग ग्वाला से ज्यादा हुआ। नहीं तो लोग ग्वाला ही बोलता था सब लोग।
कहीं आप लोकसभा का चुनाव को देखते हुए, चूंकि प्रदीप यादव एक मजबूत कैंडिडेट हैं गोड्डा से, इस तरीके का बयान तो नहीं दे रहे हैं। कल अगर पार्टी पूछेगी कि क्या आधार है कि आप यादव थे आपके पूर्वज, तो आप कैसे उसको प्रूफ करेंगे?
मैं कहा कि मैं पर्सनल नहीं कह रहा हूं कि हम यादव, मैं यादव हूं।
अच्छा।
मैंने कहा हम लोग यादव थे, हम लोग, हमने कहा हम लोग,
अच्छा, हम्म, उसमें आप भी हैं।
उसमें हम लोग भी होंगे, लेकिन ये लोग जो है बिल्कुल प्रताड़ित शोषित समाज था ये लोग, इन लोगों को कन्वर्ट कन्वर्ट ये लोग हुए हैं।
हम्म,
ये लोग कोई कोई औरंगजेब के तलवार के बल पर कन्वर्ट नहीं हुए हैं लोग।
और वो लोग कह रहे हैं कि यादव कन्वर्ट भी होगा तो अंसारी नहीं होगा।
भाई सुनिए, यादव और मुस्लिम क्या क्या राजनीतिक क्या संबंध है सो जानते हैं आप?
सामाजिक क्या संबंध है आप जानते हैं?
समा, समा, लालू जी बोलते हैं दोनों का डीएनए टेस्ट टेस्ट कराओ दोनों का एक ही मिलेगा। लालू जी नहीं बोलते हैं क्या? लालू जी बोलते हैं कि यादव और मुस्लिम का दोनों का डीएनए टेस्ट कराओगे दोनों का एक ही मिलेगा। लालू जी खुद ही बोलते हैं, जो यादव का नेता है। और मुस्लिम और यादव का जो कॉम्बिनेशन है, चाहे उत्तर प्रदेश हो या बिहार हो या जहाँ भी हो, वो दोनों मैच करता है।
बोले कि जन्म से लेकर सीनियर सिटीजन होने तक में फुरकान साहब ने ऐसा बयान नहीं दिया था। अब 24 का इलेक्शन नज़दीक है तो बयान दे रहे हैं तो इसको क्या माना जाए?
भाई महाराष्ट्र में जब सबको कह रहा है कि औरंगजेब की औलाद है और ये हवा अब यहाँ बिहार में और झारखंड में फैलाने वाले हैं औरंगजेब के औलाद, तो ये हम बताएंगे ना कि यहाँ औरंगजेब की औलाद कोई नहीं है। बारह सौ साल का औरंगजेब का यहाँ औलाद कोई नहीं है। यहाँ कन्वर्टेड सब लोग मुस्लिम है। क्यों नहीं बोलेंगे इस बात को हम? बीजेपी जब बोलता है कि सब और औरंगजेब का ये लोग पर, ये है औलाद है, क्यों नहीं हम बोलेंगे हम लोग औलाद नहीं है किसी का? हम लोग इसी देश के हैं, मिट्टी के जन्मे हुए लोग हैं, शोषित हम लोग हुए हैं, प्रताड़ित हुए हैं, यहाँ के दलित प्रताड़ित हुए हैं, वो सब लोग मुस्लिम हो गए। यहाँ के जो गरीब तबके के लोग हैं वो प्रताड़ित हो गए, वो चले गए, मुस्लिम हो गए। मुस्लिम में जगह सबको मिला है, वहां इंसानियत है, वहां भाईचारगी है, वहां भेदभाव नहीं है, प्यार है, मोहब्बत है। एक साथ लोग खाना, खाना खाते हैं, एक दस्तरखान में सब बैठ के खाना खाते हैं, वहां कोई भेदभाव नहीं, इसलिए सब लोग चले गए। मुस्लिम के अखलाक था, अखलाक से सब ज्वाइन किया, सब चला गया। आपको नहीं मालूम है कि बंगाल में क्या हुआ? सो सैंतीस परसेंट वहां दलित था, पूरा ढाका था दलितों का, क्या सब हो गया मुस्लिम? क्यों हो गया मुस्लिम? मैं यहाँ के समाजों से, यहाँ के बड़े बड़े हिंदू भाइयों से पूछना, पूछना चाहता हूं, जो यहाँ के राजा महाराजा थे, उनकी बहू बेटियों की इज्जत लूटना, उनकी बहू बेटी को अपने घर में रखना, ये कौन करता था ये सब काम? उसके अत्याचार से लोग हुए हैं मुस्लिम। अगर आपकी बहू के कुछ किसी गरीब के घर की बहू बेटी उसको नजर में आ गया, अरे उसको भेजना घर में काम करेगी रे, ऑर्डर करते थे लोग। दशहरा आ गया, अरे बीस तो पाठा रे, अब बीस तो खसी रे, इतना चावल दे, इतना घी पहुंचा देना सब लोग मिलकर चंदा करके, पचास साल तो मारते कोड़ा ठीक कर देंगे। ये अत्याचार नहीं था क्या? गांधी जी को धक्का मारा गया वो मंदिर में घुसाने के लिए। गांधी जी जब दलितों को मंदिर में घुसाने लगे तो गांधी जी को धक्का मुक्का हुआ है। नहीं मालूम है आप लोगों को क्या?
कम कम नहीं सताया है गरीबों को, कम नहीं सताया दलितों को। ये सतावे हैं लोग थोड़े जो कन्वर्ट हुए हैं यहाँ पर।
लेकिन जादव तो कह रहे हैं अब जादव को नहीं सताया गया है।
ये कौन देने का हिसाब वो देगा? ये उनको उनको क्या घटना उस, उस वक्त के दूसरे साल पहले की घटना उसको मालूम है? जो बीजेपी वाले जो अभी पॉलिटिकल अभी इलेक्शन आ गया ना, इस जो रिमर फैला करके जो लोगों को हिंदू मुस्लिम के बीच में तकरार पैदा करेगा, इस बात को बोल करके ये बात यहाँ भी बोलेंगे जिसको जिसके लिए हमको ये बात बोलना पड़ा।
लेकिन ये तो वो लोग मतलब कर्नाटक में भी अभी किया।
कौन लोग?
बीजेपी आपके अनुसार वहाँ पे तो हार गए वो लोग।
यहाँ भी हारेंगे, यहाँ भी हरावेंगे, देश में हरावेंगे, मोदी को हरावेंगे पूरे देश से। इसलिए कि अब लोग समझने लगे हैं, लोग सच्चाई जानने लगे हैं लोग कि बजरंग बली इसका, बजरंग बली ने कह दिया कि असली राम भक्त होता तो मैं उसको सपोर्ट करता, ये नकली राम भक्त इसलिए मैं सपोर्ट नहीं किया। बजरंग बली अपने आप किनारे हो गए उससे। और ये औरंगजेब और ये सब नहीं चलने वाला यहाँ पर, लव जिहाद नहीं चलने वाला जो चला रहे हैं ये।
बायोम जो है मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented rankers batch.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.